Hello everyone, welcome to new video. इस वीडियो में हम Codechef Starters 83 का प्रॉब्लम GUESSPFMX या रिस्टोरेशन प्रॉब्लम जो था उसका सोल्यूशन डिस्कस करेंगे। अच्छा Interactive problem था। सो स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बेसिक Interactive problem के बारे में बता देता हूँ, होते क्या हैं ये। सो ऑब्वियसली इनसे डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर इनको आप केयरफुली रीड करोगे ना प्रॉब्लम स्टेटमेंट, हाँ माना कि वो थोड़े लेंदी हो जाते हैं, बट अगर आप उन्हें रीड करोगे तो आपको सारी चीज़ें समझ आएगी। Interactive problem में क्या होता है कि हम इंटरैक्ट करते हैं कंपाइलर के साथ, वी इंटरैक्ट विथ कंपाइलर, ठीक है। कैसे इंटरैक्ट करते हैं? हम क्वेरीज पूछते हैं, वी आस्क क्वेरीज, हम क्वेरी पूछते हैं कंपाइलर से। आ, ऐसे बना देते हैं, हम यूज़र हो गए और हम कंपाइलर के साथ इंटरैक्ट कर रहे हैं। कैसे? क्वेरी पूछ के, ठीक है। क्वेरी हमें पूछने के लिए ना सी आउट आउटपुट देना पड़ता है, ठीक है। आउटपुट या प्रिंट करना पड़ता है, जो भी हम क्वेरी पूछना चाहते हैं उसको प्रिंट करना पड़ता है। सो प्रिंट करने के लिए सी प्लस प्लस में हम सी आउट का यूज़ करते हैं। सिमिलरली जावा में आप प्रिंट एफ फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब हमने कोई क्वेरी पूछी है, अब कंपाइलर जो उसका रिस्पॉन्स भी देगा, ठीक है। कंपाइलर हमें क्या देगा? रिस्पॉन्स देगा। सो जो भी कंपाइलर रिस्पॉन्स देगा उसको हमें रीड करना पड़ेगा। एंड हम रीड कैसे करते हैं? रीड बेसिकली इनपुट कैसे लेते हैं? सी प्लस प्लस में आप सी इन हो गया, सी इन की मदद से आप इनपुट लेते हैं। सो, और जावा में स्कैनर क्लास बना के हम इनपुट लेते हैं। सो, वैसे हम इसमें कंटिन्यूअसली जो क्या करते रहेंगे, कंपाइलर के साथ इंटरैक्ट करते रहेंगे, ठीक है। इंटरैक्शन हमारा होते रहेगा। और इसमें एक चीज़ का ध्यान देना पड़ता है कि हमारा जब भी हम मेमोरी यूटिलाइज कर रहे हैं ना, हम रेस्पॉन्स लेंगे, जहाँ भी इनपुट ले रहे हैं, सो वहाँ पे मेमोरी यूटिलाइज हो रही है। सो वो मेमोरी यूज़ होने के बाद हमें फ्री करना पड़ता है उसको, ठीक है। अगर हम फ्री नहीं करेंगे तो ये हमारा जो इंटरेक्शन चल रहा है इसके बीच में क्या होगा, मेमोरी लिमिट एक्सीडेड, ये रन टाइम एरर आ जाएगी, ठीक है। ये वाली जो एरर आ जाएगी अगर हम फ्री नहीं करेंगे हमारा जो मेमोरी यूज़ होने के बाद। सो फ्री करने के लिए हमारे पास सी प्लस प्लस में सी आउट डॉट फ्लश करके एक फंक्शन है, या आप सी आउट एंड एल भी कर सकते हो। सो, इसमें क्या होता है, जो भी मेमोरी हमारी यूज़ हो चुकी है, जिनका अब काम नहीं है, उसे हम फ्री कर देते हैं, ठीक है।
सो, ये हो गया बेसिक Interactive प्रॉब्लम्स के बारे में कैसे काम होता है। हम कंपाइलर के साथ क्वेरी पूछते हैं, क्वेरी पूछने के लिए हम सी आउट या आउटपुट फंक्शन का यूज़ करते हैं। एंड कंपाइलर हमें रिस्पॉन्स देता है, रिस्पॉन्स को रीड करना पड़ता है तो सीन या इनपुट जैसे हम रीड करते हैं डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में, सी प्लस प्लस में सीन की मदद से रीड करते हैं। सो हम सीन की हेल्प से रिस्पॉन्स रीड करते हैं, फिर उसके बेसिस पे हम अपने नेक्स्ट क्वेरी को पूछते हैं, ठीक है। और अगर आपको जानना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक ऐड कर दूंगा, कंप, अ, क्या नाम है, Interactive प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व करते हैं या और उनके बारे में जानकारी के लिए, ठीक है। अब आते हैं इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट पे। सो प्रॉब्लम स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना था, थोड़ा आपको स्टार्टिंग एक बार में समझ नहीं आएगा, मुझे खुद टू थ्री टाइम्स रीड करना पड़ा। और जब भी इस टाइप के प्रॉब्लम्स होते हैं ना, go through the explanation of sample test case. ये जो सैम्पल टेस्ट केस के जो एक्सप्लेनेशन है ना, ये भी यहाँ पे वेग थे, मतलब अच्छे से उतने एक्सप्लेन नहीं किए गए थे, वही थोड़ा ट्रिकी पार्ट था। बट फिर भी जब भी ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, गो टू, uh, टेस्ट केस का एक्सप्लेनेशन, ठीक है। अब आ जाते हैं इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट था क्या। यहाँ दिया गया है chef has a hidden permutation P of length N. Chef के पास एक हिडन परमुटेशन पी है एन लेंथ का, एंड हमें क्या चैलेंज किया गया है कि हमें वो परमुटेशन फाइंड करना है in at most N minus one queries में। और क्वेरी क्या हो सकती है, in one query a permutation Q of length N हम पास कर सकते हैं, ठीक है, क्वेरी पूछ सकते हैं। सो क्या चीज़ें हमने नोटिस की वो यहाँ से मैं लिख देता हूँ। सो फर्स्ट हमने नोटिस की कि हमारे पास एक परमुटेशन पी है लेंथ एन का, ठीक है, जो हिडन है, जिसे हमें फाइंड करना हमारा मेन टास्क है। सेकेंड थिंग जो हमसे बोला गया है कि इस हिडन परमुटेशन पी को हमें एन माइनस वन ऑपरेशंस में या क्वेरी में फाइंड करना है, क्वेरी पूछ के फाइंड करना है, at most N minus one query. एक सेकेंड, सॉरी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, ईच क्वेरी। क्वेरी हम कैसे पूछेंगे, इसको थोड़ा डिफरेंट कलर ले लेते हैं। सो ईच क्वेरी जो होगी हमारी, हर क्वेरी में हम एक permutation Q of length N pass करेंगे या कंपाइलर को हम वो भेजेंगे, ठीक है। हमने देखा Interactive problem है तो हम इंटरेक्ट करेंगे। सो इंटरेक्शन में एक Q permutation of length N हम भेजेंगे कंपाइलर के पास, ठीक है।
ठीक है, तो ये हम ऐसे क्वेरी पूछ रहे हैं। अब क्वेरी का रिस्पॉन्स कैसे आएगा कंपाइलर से वो देख लेते हैं। सो इसमें आप पढ़ोगे रिस्पॉन्स क्या है। Chef generates a permutation P dash. Chef एक पी डैश परमुटेशन जनरेट करता है। पी डैश की क्या खासियत है? P dash of I equal to P of Q I. So इससे एक एग्जांपल लेके समझ लेते हैं। सो, हमने कोई क्यू लेंथ का परमुटेशन सेंड किया है कंपाइलर को। अब कंपाइलर एक P dash I, P dash sorry P dash permutation generate करेगा। हमारा हिडन परमुटेशन पी है और हमने एक क्यू लेंथ का sorry Q permutation of length N pass किया है कंपाइलर को। अब इस Q length sorry Q permutation से एक पी डैश परमुटेशन जनरेट होगा, ध्यान देना। सो, इसको एग्जांपल से समझ लेते हैं। सपोज जो हमारा एक जो सैम्पल टेस्ट केस में जो हिडन था, हिडन परमुटेशन 2431, उसको हम लेते हैं, उस पर कैसे एग्जांपल सॉल्व करके बताएंगे। सो, हमारा हिडन परमुटेशन है P which is 2431, ठीक है। सपोज हमने सबसे सिंपलेस्ट क्वेरी क्या पास की है, 1 2 3 4, ठीक है। फर्स्ट क्वेरी है जिसमें हमने ये permutation of length N pass किया है क्यू, ठीक है। अब इस क्यू से एक पी डैश जनरेट करेगा कंपाइलर हमारा, ठीक है। वो जनरेटेड पी डैश क्या होगा, पी डैश क्या होगा, पी डैश आई की प्रॉपर्टी क्या है, पी डैश आई की प्रॉपर्टी ये है P dash I equal to P of Q I, ठीक है, ये है। सो हम फर्स्ट एलिमेंट पे आए, पी ऑफ वन हमें P dash of one find करना है, वन बेस्ड इंडेक्सिंग हम यहाँ पे ले रहे हैं, ठीक है। P dash of one equal to P of Q of one, यहाँ से हमने देखा क्यू ऑफ वन क्या है, क्यू ऑफ वन वन ही है, so P dash of one equal to P of one, so यहाँ से वन मिला हमें, ठीक है। सिमिलरली आप देखोगे ये सिंपलेस्ट था तो इसके लिए P dash two equal to P of Q, P of two हो जाएगा, P dash three equal to P of three हो जाएगा।
ऐसे ही, ठीक है। सो इधर से जो हमारा परमुटेशन मिलेगा, ओ सॉरी यहाँ पे हमने मिस्टेक किया, P dash one equal to P of one है and P of one is two, one नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे टू होगा, ठीक है। Similarly P dash two equal to P of two, P of two क्या है, फोर है, P dash three equal to P of three, P of three is three, P of four is one. So P dash equal to P, इस वाले जो परमुटेशन क्यू हमने सेंड किया है कंपाइलर के पास, उससे सेम हमारा डिट्टो सेम परमुटेशन जनरेट हुआ, हिडन परमुटेशन जो था एंड जो जनरेट हुआ परमुटेशन दोनों सेम है। तो हमें रिस्पॉन्स में क्या मिलेगा, शेफ हमें रिस्पॉन्ड करेगा, Chef responds with all such indices where P I is the maximum element of prefix of length I. इसको सिंपल भाषा में समझाऊं, सो शेफ हमें रिस्पॉन्स क्या देगा, ऐसे समझ लो। सो शेफ ये जो P dash I P dash generate हुआ है, परमुटेशन हमारा पी डैश जनरेट हुआ है, सो शेफ हमें इंडेक्स का सेट रिटर्न करेगा, इंडेक्स का सेट या एरे बोल दीजिए, इंडेक्स का एरे रिटर्न करेगा। एंड उन इंडेक्स के इंडेक्सेस की कुछ खासियत होगी। <clears throat> इंडेक्सेस की खासियत ये होगी कि पी डैश ऑफ आई जो होगा ना, <clears throat> वो मैक्स वैल्यू होगा, मैक्स इन रेंज ज़ीरो, अगर ज़ीरो बेस्ड इंडेक्सिंग ले रहे हैं, या वन टू आई, इस रेंज में मैक्सिमम वैल्यू जो है वो पी डैश आई की होगी, ठीक है। सो ऐसे जितने इंडेक्सेस जो इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं वो सारे इंडेक्स हमें शेफ रिटर्न करेगा। तो एग्जाम्पल ये जो टू फोर थ्री वन था, इस वाले पी डैश के लिए क्या रिटर्न होगा वो हम बताते हैं, क्या इंडेक्स रिटर्न होंगे। टू फोर थ्री वन हम यहाँ पे देख पा रहे हैं, हम वन बेस्ड इंडेक्सिंग ले रहे हैं, ठीक है, ध्यान देना, आप जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग भी ले सकते हो। वन बेस्ड इंडेक्सिंग में हम क्या देख रहे हैं, यहाँ पे फर्स्ट एलिमेंट पे आए हम, फर्स्ट एलिमेंट पे आए। सो जो पी डैश वन है हम चेक कर रहे हैं क्या वो मैक्स वैल्यू है किस रेंज में, वन से लेके आई के रेंज में, आई क्या है वन है।
सो इस रेंज में हाँ P dash one is maximum, एक ही एलिमेंट है एंड वही मैक्सिमम ही होगा। सो, इसको हम अपना जो इंडेक्स वाला सेट है उसमें ऐड कर सकते हैं, या शेफ हमारा वो इंडेक्स वाला सेट जो फॉर्म होगा उसमें ऐड करेगा। सो, वन यहाँ से ऐड हो गया। अब हम पी डैश टू पे गए, वन बेस्ड इंडेक्सिंग ले रहे हैं, मैं फिर से बता रहा हूँ। पी डैश टू मतलब सेकेंड एलिमेंट पे गए, सेकेंड एलिमेंट फोर है। हम चेक कर रहे हैं क्या हमारा पी डैश टू है वो मैक्स एलिमेंट है वन से लेके आई के बीच में, यहाँ से वन से लेके I, I is basically two, yes one से लेके टू, दो एलिमेंट्स है, वन से लेके टू, इस रेंज में पी डैश टू हमारा मैक्सिमम है, इसलिए हम टू को भी इंडेक्स में ऐड कर देंगे, इंडेक्स वाले सेट में। अब हम नेक्स्ट एलिमेंट पे गए विच इज़ थ्री, यहाँ पे P dash of three check करें क्या P dash of three max element है वन से लेके आई, मतलब वन से थ्री के रेंज में। सो यहाँ आप देख रहे हो नहीं, मैक्स तो फोर है। So P dash of three ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रही, तो उसको हम अपने इंडेक्स वाले सेट में ऐड नहीं करेंगे। सिमिलरली लास्ट वैल्यू भी ऐड नहीं होगी। सो, यहाँ से जो इंडेक्स का सेट इस वाले एरे के लिए रिटर्न होगा ना, जो हमारा पी डैश फॉर्म हुआ था टू फोर थ्री वन, इस वाले पी डैश के लिए जो इंडेक्स सेट हमें रिटर्न करेगा कंपाइलर, वो होगा वन कॉमा टू का, ठीक है। सो दैट्स इट। हमें इसकी मदद से एन माइनस वन क्वेरीज में जो भी हमारा हिडन परमुटेशन पी है उसको फाइंड करना है, ठीक है। अब कुछ चीज़ें आपको नोटिस ये करनी पड़ेगी, इसमें ध्यान देने वाली बात है, जो लास्ट एलिमेंट होगा ना वो पोजीशन बताएगा मैक्स एलिमेंट की। ऐसा क्यों है? क्योंकि उसके बाद कोई एलिमेंट है ही नहीं जो, सपोज कर लेते हैं ये वाला हमारा एरे है, यहाँ पे मैक्सिमम एलिमेंट आ गया। ऑब्वियसली परमुटेशन क्या होता है? परमुटेशन ऑफ लेंथ एन, मतलब वन से लेके एन के बीच में वैल्यूज हों उसकी, जो भी परमुटेशन हो, एंड हर वैल्यू जो हो वो यूनिक हो, दैट्स इट. सो यहाँ पे जब मैक्सिमम एलिमेंट पहले ही आ गया है, सो आगे आप जब भी जाओगे वो मैक्सिमम एलिमेंट तो यहाँ पे है, आगे के कोई भी वैल्यूज मैक्सिमम एलिमेंट नहीं हो पाएंगे। सो जो भी हमारा लास्ट इंडेक्स जो होगा ना, जो इंडेक्स सेट हमें रिटर्न करेगा, इंडेक्स सेट हमें जो रिटर्न करेगा कंपाइलर, सो उसमें जो लास्ट वैल्यू होगी वो क्या देगी, लास्ट वैल्यू देगी इंडेक्स ऑफ बिगेस्ट एलिमेंट। ठीक है, ये चीज़ यहाँ से हम नोटिस कर सकते थे। अब इससे हम कुछ चीज़ें कैसे हम अपने आंसर को डिड्यूस करेंगे वो देखना है। हमें पता चल गया है कि हमारा मैक्स एलिमेंट कहाँ पे है। इस वाले केस में टू था, इस वाले सेट के लिए हमारा इनिशियल परमुटेशन टू फोर थ्री वन था। हमने क्वेरी पूछी थी वन टू थ्री फोर। हमारा पी डैश जो जनरेट हुआ था वो हुआ था two four three one. P dash of I equal to P of Q I से, P dash of I equal to P of Q I से, ठीक है। एंड यहाँ से जो सेट सेटिस्फाई कर रहे थे कंडीशन, सो इंडेक्स सेट बोल दीजिए, वो क्या जनरेट हुए, वो वन कॉमा टू हुए। सो यहाँ से हम ये नोटिस कर पा रहे हैं जो हमारा मैक्सिमम एलिमेंट है वो इंडेक्स टू पे है, ये वैलिड भी है। यहाँ आप देखिए मैक्सिमम एलिमेंट फोर है जो कि इंडेक्स टू पे है। अब इस इंफॉर्मेशन को कैसे हम यूटिलाइज करें, हमें पता तो चल गया कि मैक्सिमम एलिमेंट जो है हमारा अभी वो सेकंड इंडेक्स पे है। अब इससे कैसे, कैसे इस इंफॉर्मेशन को यूजफुल बना सकते हैं। सो एक काम हम कर सकते हैं, इस वैल्यू को लास्ट में भेज दें, इस वैल्यू को हम लास्ट में भेज दें। उससे भेजने से क्या होगा, two four three one, wait wait wait, हम एक इनिशियली क्या लेके चलेंगे, इस वैल्यू को नहीं भेजना है हमें, एक सेकेंड, यहाँ, यहाँ पे सॉरी मैं रिपीट करता हूँ। <clears throat> जो हमारा मैक्स वैल्यू है वो सेकेंड इंडेक्स पे है, ठीक है। यहाँ से ही पता चल रहा है मैक्स वैल्यू सेकेंड इंडेक्स पे। इनिशियली हम लेके चलेंगे हमारा एक आंसर है जिसमें हम वन टू थ्री फोर हम मान के चलेंगे कि एज्यूम करेंगे ये परमुटेशन है, एंड बेस्ड ऑन क्वेरीज हम इस वाले में चेंजेस करते जाएंगे। इनिशियली जो हमने लिया था उसमें हम चेंजेस करते जाएंगे।
ठीक है? तो सेकंड वैल्यू सेकंड इंडेक्स पे मैक्सिमम एलिमेंट है, ठीक है? सो इस सेकंड को हम स्वैप कर देंगे लास्ट सेकंड को हम बोलेंगे तुम लास्ट पे चले जाओ, ठीक है? लास्ट पे चले जाओ। इससे फ़ायदा क्या होगा? <clears throat> इससे फ़ायदा होगा कि हमारा वन थ्री फोर टू ऐसा परमुटेशन बन जाएगा A no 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 हम स्वैप करेंगे one four three two form होगा। हम स्वैप कर रहे हैं इस इंडेक्स और लास्ट इंडेक्स को। So one four three two ऐसे हो जाएगा। इसका फ़ायदा क्या हुआ? टू सेकेंड इंडेक्स पे हमारा मैक्स वैल्यू है है। अब ये इंडेक्स में कोई तो एक वैल्यू सेकंड मैक्स एलिमेंट जो होगा, वो यहाँ से मिल जाएगा वन फोर थ्री। इनमें कोई तो हमारा सेकंड मैक्स एलिमेंट जहाँ पे होगा, उसका इंडेक्स हमें पता चल जाएगा सेकंड मैक्स वैल्यू की। फिर हम क्या करेंगे, उस सेकंड मैक्स वैल्यू को सेकंड लास्ट इंडेक्स के साथ स्वैप कर देंगे। सपोज करते हैं कि इस वाले में पता चला कि फर्स्ट इंडेक्स पे हमारा सेकंड मैक्स वैल्यू है, नहीं नहीं इसमें टू फोर थ्री वन है। सो थर्ड इंडेक्स पे, थर्ड इंडेक्स पे हमारा सेकंड मैक्स वैल्यू है। सो इस केस में थर्ड को थर्ड के साथ तो आप स्वैप करोगे, सो हमें जो परमुटेशन वैसे ही रहेगी, वन फोर थ्री टू ही रहेगी। फिर हमें पता चलेगा कि जो थर्ड मैक्स एलिमेंट है वो फर्स्ट पोजीशन पे है। सो हम थर्ड मैक्स एलिमेंट को स्वैप कर देंगे इंडेक्स टू के साथ। सो यहाँ पे four one three two form हो जाएगा। सो ये एरे का इंडेक्स हमें बता क्या रहा है, ये जो हमारा जो आंसर एरे है उसमें चेंजेस कैसे हो रहे हैं, हम जो फाइनल रिजल्ट आया है वो बता क्या रहा है। वो ये बता रहा है कि हमने स्टार्ट किया था वन टू थ्री फोर से। ये बता रहा है जो हमारा वन है वो फोर्थ इंडेक्स पे है, जो हमारा टू है वो फर्स्ट इंडेक्स पे है, जो हमारा थ्री है वो थर्ड इंडेक्स पे है, जो हमारा फोर्थ है वो सेकंड इंडेक्स पे है। सो, अगर आप वैसा वैलिड फॉर्म करोगे अरे तो इधर फोर फर्स्ट कहाँ पे फोर्थ इंडेक्स पे है, सेकंड कहाँ पे फर्स्ट, फर्स्ट इंडेक्स पे, थर्ड कहाँ पे थर्ड इंडेक्स पे, फोर्थ कहाँ पे सेकंड इंडेक्स में। सो, हमें हिडन परमुटेशन पी मिल जाएगा। सो, हमने यहाँ पे क्या किया, हमने किया हमारा ये एरे था, हम वन टू थ्री फोर से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, इनिशियल ये परमुटेशन लेके चलेंगे। फिर हमने ये क्वेरी पूछी, सो, उससे हमें कुछ इंडेक्स एरे मिला, कुछ इंडेक्स मिल एरे मिला, उसमें जो लास्ट वैल्यू होगी ना वो बताएगी हमारा मैक्स एलिमेंट कहाँ पे है। तो हम उस इंडेक्स को उठाएँगे एंड लास्ट में शिफ्ट कर देंगे, क्योंकि हमें तो पता चल गया है कि हमारा इस इंडेक्स पे मैक्सिमम वैल्यू है। अब हम क्या चाहते हैं, अब हम चाहते हैं कि सेकंड मैक्स फाइंड करना, सेकंड मैक्स फाइंड करना। सो, एक और एग्जांपल लेते हैं। सपोज हिडन एरे है थ्री वन टू फोर, ये हमारा हिडन एरे है। एंड हम इनिशियली स्टार्ट क्या करेंगे, हमारा जो आंसर एरे है वो वन टू थ्री फोर से। हम क्वेरी भी इसी को पूछेंगे, इसी परमुटेशन को। सो, हमने क्वेरी पूछा, यहाँ से पी डैश क्या जनरेट होगा, P dash three one two four ही जनरेट होगा, ठीक है। एंड इसके बेसिस पे इंडेक्स एरे क्या जनरेट होगा, इंडेक्स एरे जो जनरेट होगा वो यहाँ पे सेटिस्फाई करेगा, थ्री एक है वो मैक्सिमम है प्रीफिक्स में, सो इंडेक्स वन ऐड हो जाएगा एंड सिमिलरली और तो last yes, so one comma four ये हमारा इंडेक्स सेट जनरेट होगा जो हमें रिटर्न करेगा कंपाइलर। सो यहाँ से क्या पता चल रहा है, जो फोर्थ है हमारा मैक्सिमम एलिमेंट फोर्थ इंडेक्स पे है, ठीक है। सो हमारा मैक्सिमम एलिमेंट जब फोर्थ इंडेक्स पे है तो हम, हमने क्या बोला था, हम रिप्लेस कर देंगे इसको लास्ट एलिमेंट के साथ। तो लास्ट एलिमेंट खुद यही है, सो रिप्लेस करने के बाद भी हमारे पास जो एरे फॉर्म होगा वन टू थ्री फोर का ही होगा, ठीक है। We swap four with four, फिर हमें वही सेम सेट जनरेट होगा क्योंकि सेम परमुटेशन पास किया है। इंडेक्स एरे भी one comma two, one comma four आएगा, इंडेक्स एरे भी वही जनरेट होगा। इस केस में हमें पता है कि हमारा मैक्स एलिमेंट, ये max element last index max element बताएगा। अब हमें ये पता है कि सेकंड लास्ट एलिमेंट जो है ना, सेकंड लास्ट एलिमेंट वो हमारा सेकंड मैक्सिमम वैल्यू को बताएगा।
इसको समझिए क्यों, क्योंकि हमने उस हिसाब से स्वैपिंग की है, चेंजेस किए हैं। हमने जो हमारा मैक्सिमम एलिमेंट जिस इंडेक्स पे था ना, उसको हमने एंड पे पहुंचा दिया है, या जहाँ पे उसका परफेक्ट पोजीशन होना चाहिए था। तो इस केस में फर्स्ट इंडेक्स पे हमारा सेकंड मैक्स एलिमेंट है, ये पता चलेगा। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट एलिमेंट को उसके correct position second max element जहाँ होना चाहिए वहाँ पहुँचा देंगे, स्वैप कर देंगे। स्वैप करने के बाद जो एरे फॉर्म होगा वो फॉर्म होगा थ्री टू वन फोर, ठीक है। इसमें फोर्थ पे हमारा मैक्स एलिमेंट है, फर्स्ट इंडेक्स पे हमारा सेकंड मैक्स एलिमेंट है, ठीक है। अब हमने ये पास किया, ये पास करने से हमारा परमुटेशन क्या जनरेट होगा, परमुटेशन जनरेट होगा P dash of I equal to P of Q I, P of Q I, Q of three, P of three क्या है, P of three is two, P of two is one. So ये हमारा पी डैश आई हो गया, पी डैश जनरेट हो गया, ठीक है। अब यहाँ से जो इंडेक्स एरे फॉर्म होगा वो क्या होगा, एक तो टू है, जो जितना भी प्रीफिक्स है जीरो से लेके आई तक या वन से लेके आई तक उनमें मैक्सिमम है। सो फर्स्ट इंडेक्स को हम यहाँ इंडल्ज कर लेंगे। सिमिलरली वन तो नहीं हो पाएगा मैक्सिमम प्रीफिक्स का, थ्री हो जाएगा, तो थ्री को ऐड कर लेंगे, फोर्थ को ऐड कर लेंगे। सो ये एरे क्या बता रहा है, ये एरे बता रहा है कि फोर्थ पे तो हमारा मैक्सिमम एलिमेंट है, क्योंकि उसी ऑर्डरिंग में हमने स्वैपिंग भी कर ली है। फिर हमने सेकंड मैक्स वैल्यू को भी स्वैप करके करेक्ट पोजीशन पे पहुंचा दिया था, तो ये भी सही है। जो हमारा सेकंड मैक्स है वो थर्ड पोजीशन पे है। अब यहाँ से ये पता चल रहा है जो हमारा थर्ड मैक्स वैल्यू जो है ना वो फर्स्ट पोजीशन पे है। सो ये हमारा यहाँ फॉर्म हुआ था थ्री टू वन फोर। हमें पता चल गया है कि second maximum value first position पे है। सो हम स्वैप करेंगे थ्री और टू को। सो यहाँ से क्या फॉर्म होगा, टू थ्री वन फोर, क्योंकि हम करेक्ट पोजीशन में पहुंचाना चाहेंगे ना। सो ये हमारा फाइनल एरे फॉर्म होगा। तीन ही क्वेरी पूछ सकते हैं क्योंकि एरे साइज फोर है, हमने तीनों क्वेरी पूछ दी। सो टू थ्री वन फोर आया। इनिशियली हमने स्टार्ट किया था वन टू थ्री फोर वाले एरे से।
सो ये two three four one four बता क्या रहा है, टू थ्री वन फोर ये बता रहा है जो हमारा एलिमेंट वन है वो सेकेंड इंडेक्स पे है। वन बेस्ड इंडेक्सिंग हम कंसिडर कर रहे हैं। हमारा वन एलिमेंट जो है वो सेकेंड इंडेक्स पे है, फाइनल मतलब मेन एरे में। सो ये एरे फोर साइज का है, सो हम सेकेंड इंडेक्स पे फर्स्ट को रख देंगे। फिर हम आए सेकेंड टू हमारा कहाँ पे है, टू जो हमारा है वो थर्ड इंडेक्स पे है, टू जो हमारा है वो थर्ड इंडेक्स पे है। थ्री हमारा कहाँ पे है, थ्री हमारा फर्स्ट इंडेक्स पे है, ठीक है। फोर्थ हमारा कहाँ है, फोर्थ हमारा लास्ट इंडेक्स पे है। थ्री वन टू फोर ये हमारा हिडन परमुटेशन है। अब चेक करते हैं, हमने स्टार्ट किया था थ्री वन टू फोर से, ठीक है, हमें यहाँ से भी मिला three one two four. So ऐसे हमें आंसर को डिड्यूस करना है। हम कर क्या रहे हैं, हमें पता चल गया इनिशियली हम वन टू फोर थ्री फोर ये लेके चल रहे हैं, ये मान के चल रहे हैं ये परमुटेशन है, हिडन परमुटेशन। फिर हम क्वेरी पूछ रहे हैं, क्वेरी में हमें इंडेक्स एरे जो भी मिलेगा इनिशियली फर्स्ट क्वेरी में जो इंडेक्स मिले एरे मिलेगा उसमें जो लास्ट वैल्यू होगी वो मैक्सिमम इंडेक्स, मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पे है उसका इंडेक्स बताएगी, ठीक है। हमें पता चल गया सपोज टू पे हमारा मैक्सिमम इंडेक्स है, सो ठीक है, हमें पता है कि टू जब हमारा सेकंड इंडेक्स पे मैक्सिमम एलिमेंट है, ये हमें पता चल गया। अब इसको हम लास्ट में पहुंचा देंगे, ठीक है भाई। इसको लास्ट में पहुंचाने से क्या होगा, हमारे पास one four three two, two पे हमारा मैक्सिमम एलिमेंट है, सो इसका ये मतलब है इन तीनों में से कोई एक इंडेक्स होगा जहाँ पे हमारा सेकंड मैक्स एलिमेंट होगा। सो सपोज वन है, यहाँ पे हमारा सेकंड मैक्स एलिमेंट है, ठीक है, हमें ये पता चल गया। हम इसको सेकंड मैक्स एलिमेंट जहाँ होना चाहिए वहाँ पे पहुँचा देंगे। सो उससे क्या होगा, उससे होगा थ्री फोर वन टू। हमें पता है कि सेकंड इंडेक्स पे मैक्स एलिमेंट है, फर्स्ट इंडेक्स पे सेकंड मैक्स एलिमेंट है। अब थर्ड मैक्स एलिमेंट इन दोनों में से किसी एक इंडेक्स पे होगा, ठीक है। सपोज हमारा थ्री पे, सॉरी फर्स्ट इस पे हमारा second max element, second max element यहाँ पे है, मतलब फर्स्ट इंडेक्स पे है। सो हम स्वैप करेंगे इसको जहाँ होना चाहिए उसके साथ। सो फोर थ्री वन टू ये हमारा फाइनल एरे फॉर्म हो जाएगा। सो ये फाइनल एरे क्या बता रहा है, फाइनल एरे बता रहा है ये हमने इनिशियल हमारा वन कहाँ पे है, फोर्थ इंडेक्स पे, टू कहाँ पे, थर्ड इंडेक्स पे, थ्री कहाँ पे, फर्स्ट इंडेक्स पे, फोर्थ कहाँ पे, सेकंड इंडेक्स पे। ये ऐसा जो हमारा फाइनल एरे है उससे हम फाइनल इंडेक्स एरे जो होगा उससे हम अपना हिडन परमुटेशन फाइंड कर सकते हैं। सो, अब लास्ट में क्वेरीज कैसे पूछनी है, क्वेरी पूछने के लिए एक क्वेश्चन मार्क हम प्रिंट करेंगे, C out first question mark, फिर स्पेस, स्पेस के साथ जो भी हमारा परमुटेशन है एन लेंथ का, उसमें जो वैल्यूज़ हैं, वैल्यू हमने पूछी, वैल्यू पास की, प्रिंट की, फिर space. So N space separated values को प्रिंट करेंगे, ठीक है। सपोज चार वैल्यूज़ है तो हमने थ्री वन टू फोर ऐसा पूछ लिया। ये पूछने के बाद हमें इनपुट भी रीड करना है, वो बैकग्राउंड में पी डैश जनरेट करेगा, फिर इंडेक्स सेट जनरेट करेगा। इंडेक्स सेट जो जनरेट करेगा ना, उसमें फर्स्ट हमें वो साइज़ बताएगा कि कितने एलिमेंट्स हैं उस इंडेक्स सेट में, फिर उस साइज़ के हम एरे फॉर्म कर लेंगे। सो उतने स्पेस सेपरेटेड एलिमेंट्स होंगे। सपोज हमारे पास दो है उस इंडेक्स सेट में वैल्यूज टू वन टू, सो ऐसे वो पास करेगा, ये बताएगा कितने एलिमेंट्स हैं इंडेक्स सेट में एंड ये वैल्यूज स्पेस सेपरेटेड। एंड हमें अगर फाइनल वर्डिक्ट मतलब चेक करना है, हमारा हमें परमुटेशन मिल गया है, वो परमुटेशन को चेक करना है वैलिड है कि नहीं। सो वो चेक करने के लिए एक्सक्लेमेशन मार्क एंड वहाँ पे एन स्पेस सेपरेटेड जो भी हमारा परमुटेशन है उसको पुट कर देंगे। सपोज हमें फाइनल परमुटेशन वन थ्री फोर टू मिला, तो ऐसे हम प्रिंट कर देंगे। सो ये प्रिंट करने के बाद कंपाइलर हमें बताएगा, इसके इससे वो समझ जाएगा कि हम चेक करना चाहते हैं। सो चेक करने के लिए या तो वन देगा या माइनस वन देगा, दो वैल्यूज हमें रीड करनी पड़ेगी। वन मतलब सक्सेस एंड माइनस मतलब अनसक्सेसफुल, ठीक है। So I hope you got the concept कैसे हम क्या यूज़ करेंगे। इसमें यही था कि फर्स्ट, फर्स्ट टाइम में जो भी इंडेक्स जनरेट होगा या जो हमें कंपाइलर रिटर्न करेगा एरे इंडेक्स वाली, उसमें जो लास्ट वैल्यू होगी वो बताएगी कि हमारा मैक्स एलिमेंट कहाँ पे है। अब हमें ये हमने वन टू थ्री फोर पास की थी, उसने हमें बताया one two two one two किया, उसने बताया कि सेकंड एलिमेंट जो है वो मैक्सिमम है। सो हम रिप्लेस कर देंगे, सेकंड को बोलेंगे तू लास्ट में चल जा, हमें पता है तू मैक्सिमम है। वन थ्री फोर टू ऐसा परमुटेशन फॉर्म हो जाएगा। टू मैक्सिमम है मतलब जो सेकंड मैक्सिमम होगा वो इन, इन तीनों के बीच में होगा। सो नेक्स्ट टाइम जो भी एरे फॉर्म आया, सपोज फिर से आया one two two one two, इसका ये मतलब है जो सेकंड पे तो मैक्स एलिमेंट है, अब वन जो है वो हमारा सेकंड मैक्स एलिमेंट दे रहा है।
सो वन को हम सेकेंड मैक्स एलिमेंट जहाँ पे होना चाहिए वहाँ भेज देंगे। सो फोर थ्री वन टू ऐसे चेंज होगा। इसका ये मतलब है टू है हमारा मैक्स एलिमेंट, वन है सेकंड मैक्स एलिमेंट, ये हमें पता चल गया। अब थर्ड मैक्स एलिमेंट है वो इन दो इंडेक्स के बीच में ही होना चाहिए ना। सो बेस्ड ऑन दैट हम अपने चेंजेस करते जाएंगे, ठीक है। So that's it, I will add code in description. Thank you.